दोस्तों, इस वीडियो में SSC CGL 2022 की कट ऑफ के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि लगभग लगभग एग्ज़ाम्स ख़त्म होने वाले हैं और तेरह तारीख को आपका लास्ट एग्ज़ाम हो जाएगा। तो एग्ज़ाम का पैटर्न जो है अभी स्टार्टिंग से अभी तक जो है ज़्यादा बदलाव नहीं है, उतना ही देखने को मिल रहा है, उन्नीस बीस का ही फ़र्क यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो इसके आधार पर मैं कट ऑफ आपको जो है आपके सामने लेकर के आया हूँ और कुछ डेटा है मेरे पास, उसको मैं आपको दिखाने वाला हूँ। वैकेंसी की बात करें, आप सब जानते हैं, देखिए अगर आप देखोगे 2018 से 22 तक वैकेंसी 2018 में 11,105, 2019 में 8,428, 2020 में 7,035 वैकेंसी और 2021 में 7,686 और 2022 में 20,814 वैकेंसी आई है अभी तक की अपडेट के अनुसार। हालांकि वैकेंसी थोड़ी बढ़ भी सकती है, लेकिन अभी तक जो है 20,814 वैकेंसी है। और यहीं पर बात करें कैंडिडेट्स की, तो देखिए फॉर्म जो है यहाँ पर इतने इतने भरे गए हैं। हर साल आप देख सकते हैं कितने कितने फॉर्म भरे जाते हैं, लेकिन इस बार वैकेंसी ज़्यादा है तो फॉर्म भी ज़्यादा ही भरे गए हैं। लेकिन अभी भी पर सीट पर अगर आप देखो तो कंपटीशन कम है, एक सौ सड़सठ है ना, तो एक सौ सड़सठ पर सीट पर कंपटीशन है, यानी एक सीट पर एक सौ सड़सठ कैंडिडेट्स फाइट यहाँ पर कर रहे हैं, जो कि पिछले सालों की अपेक्षा कम है। ओके, तो ये चीज़ समझ में आई आपको, यानी कि कंपटीशन तो कहीं ना कहीं कम रहेगा, है ना। आगे देखते हैं अगला पॉइंट। देखिए यहाँ पर अगर बात करें क्वालिफाई मतलब कट ऑफ के बारे में, तो या कितने कैंडिडेट लिए जाते हैं, आप देख सकते हैं जो 2018 में लगभग एक लाख पचास हज़ार के आसपास कैंडिडेट लिए गए थे, यानी लगभग तेरह गुना कैंडिडेट। 2019 में 14 से 15 गुना कैंडिडेट्स यहाँ पर लिए गए थे। 2020 की अगर बात करें तो 16 गुना कैंडिडेट्स यहाँ पर लिए गए थे। वहीं पर 2021 में 14 गुना, 14 से 15 गुना कैंडिडेट्स लिए गए थे। ठीक है, तो लगभग लगभग आप कह सकते हैं 13 से सोलह के बीच में ही जो है यहाँ पर कैंडि इतने गुना कैंडिडेट्स लिए जा रहे हैं। तो अगर 2022 की मैं बात करूँ तो लगभग लगभग आपके 12 से 15 गुना कैंडिडेट्स तो लिए जा सकते हैं। ठीक है, तो 15 गुना कैंडिडेट्स भी अगर लिए गए तो लगभग लगभग 3 लाख कैंडिडेट्स को सेलेक्ट करना पड़ेगा टायर टू के लिए। लेकिन अगर हो सकता है थोड़ा से उतने कैंडिडेट्स ना ले तो लगभग ढाई से आप 3 लाख के बीच में मान के चल सकते हो। ठीक है, तो इतने तो लिए ही जाने चाहिए।
अब देखते हैं कट ऑफ की बात करें तो देखिए कट ऑफ जो है अगर कैंडिडेट्स लिए जाते हैं इतने गुना, है ना, लगभग चौदह के आसपास चौदह गुना कैंडिडेट्स लिए जाते हैं, यानी कि दो लाख नब्बे हज़ार के आसपास स्टूडेंट्स अगर लिए जाते हैं तो ये जो कट ऑफ है बिल्कुल यहाँ पर एक्यूरेट कट ऑफ है। अगर आपके इतने मार्क्स हैं तो इत, आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। जनरल कैटेगरी में 115 से 120 या 110 प्लस भी अगर आपके मार्क्स है तो भी आप मेंस की प्रिपरेशन में लग जाइए। ओबीसी एक सौ एक सौ पाँच प्लस अगर मार्क्स हैं आपके तो भी आप मेंस की तैयारी में लग जाइए। ई डब्ल्यू एस में अगर हंड्रेड के आसपास मार्क्स है या पचानवे से हंड्रेड है ना, पचानवे से हंड्रेड अगर आपके मार्क्स है तो बहुत अच्छे मार्क्स है, आप लग जाइए अपनी तैयारी में। ऐसा देखिए एग्ज़ाम का लेवल कम है लेकिन उसी हिसाब से अगर वैकेंसी को देखें तो वो काफ़ी है, मतलब जो कैंडिडेट्स को पास किया जाएगा वो काफ़ी संख्या में है, इसलिए कट ऑफ थोड़ा कम ही जाएगी, है ना। और उसके बाद जो है नॉर्मलाइजेशन भी होना है, तो अगर आपके इतने मार्क्स बैठ रहे हैं जितने मैंने आपको बताए हैं, या एससी कैंडिडेट 90 के आसपास आपके मार्क्स है, एसटी 80 के आसपास अगर आपके मार्क्स है तो भी आप मेंस की प्रिपरेशन कर सकते हैं। प्री तो क्वालिफाई नेचर है तो यहाँ पर मार्क्स कम भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप मेंस में अच्छी तैयारी करके अच्छा स्कोर ला सकते हो। तो आप मेंस की तैयारी में लग जाइए और इसी के साथ साथ आपकी सी एच एस एल की भी तैयारी हो जाएगी। जो जब आप मेंस की जो सिलेबस मेंस में है वो सी एच एस एल में भी वही सिलेबस है, तो मेंस सी एच एस एल की भी तैयारी हो जाएगी। आपको कुछ नहीं देखना है, डायरेक्ट आपने मेंस की तैयारी में फोकस लगा देना है। और इस वीडियो में इतना ही बताना था। Thanks for watching this video.